पटना में रविवार को स्पाइस जेट के विमान के एक इंजन में टेकऑफ के दौरान आग लग गई। आग लगने के बाद विमान की इमरजेंसी लैंडिंग की गई। स्पाइस जेट का ये विमान पटना से दिल्ली के लिए उड़ान भर रहा था। विमान के सभी एक यात्री सुरक्षित है। घटना के बारे में बताते हुए पटना हवाई अड्डे के निदेशक ने कहा कि पटना से दिल्ली जाने वाली स्पाइस जेट की उड़ान में एक इंजन में आग लगने की सूचना मिली थी। उड़ान सुरक्षित रूप से उतर गई और सभी एक यात्री और दो शिशु सुरक्षित रूप से उतर गए। यात्रियों में से एक ने कहा कि जब से पटना से साढ़े बारह बजे उड़ान भरी, उन्हें लगा कि विमान में कुछ गड़बड़ है। वहीं एक अन्य यात्री ने कहा कि यात्रा के दौरान विमान के अंदर की रोशनी टिमटिमाने लगी, जिससे हमें लगा कि उड़ान के समय से ही कुछ गड़बड़ है। यह पूरी तरह से स्पाइस जेट की लापरवाही है। पटना के बिहटा एयरफोर्स स्टेशन पर इमरजेंसी लैंडिंग करने से पहले ये लगभग 25 मिनट तक हवा में रहा। इसी तरह की तमाम खबरों को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।